जय हिंद दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारे इस प्यारे से यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं पर्यावरण प्रदूषण पर निबंध कैसे लिखें, आखिरकार टॉपर कैसे लिखते हैं कि वो जो है पूरा पूरा नौ नंबर पा जाते हैं। यानी पर्यावरण प्रदूषण ये निबंध जो है हमारा इस बार सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, यानी इस बार इसका आना हंड्रेड परसेंट चांस है कि ये ज़रूर से ज़रूर है। तो इसे हम किस प्रकार लिखें, किस प्रकार हम तैयारी करें कि हम टॉपर की तरह लिख सकें, और सारा प्रोसेस मैं आपको बोर्ड की कॉपी में बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप लोग बिल्कुल भी इसकी मत करिएगा क्योंकि ये आपके लिए फाइनल है, यानी ये जो है आपके लिए फाइनल है। अब आपको मेहनत करना होगा क्योंकि उसके जो है दस पंद्रह दिन बाद तो आप वैसे ही छुट्टी पा जाएंगे, तो आपके लिए फाइनल है। इस वीडियो को देखिएगा, इसकी मत करिएगा, समझिएगा कि आखिरकार कैसे हम लिखे। नौ नंबर, नौ नंबर समझते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर नौ नंबर पा जाएंगे तो आपका रैंक कहाँ से कहाँ चला जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो हमारा पर्यावरण प्रदूषण निबंध पूछा जाता है वो पूछा जाता है प्रश्नोत्तर संख्या दस से, यानी जो है दस क्वेश्चन नंबर दस से हमारा पर्यावरण मतलब निबंध पूछा जाएगा। तो वहाँ पर हम आपको समझाने के लिए आज बता रहे हैं कि हम पर्यावरण प्रदूषण किस प्रकार लिखें। तो हम क्या लिखने वाले हैं, क नंबर लिखेंगे पर्यावरण प्रदूषण, हेडिंग डाल देंगे ब्लैक पेन से, यानी पहले हम यहाँ डाल देंगे प्रश्नोत्तर संख्या दस और फिर क नंबर डालकर यहाँ डाल देंगे पर्यावरण प्रदूषण, यानी हेडिंग है ब्लैक पेन, ठीक है। अब चलिए देखिए, देखिए सबसे इम्पोर्टेंट बात जो हमारे किसी भी निबंध को लिखते समय सबसे इम्पोर्टेंट बात आती है कि हमें उस निबंध का सबसे मेन पॉइंट पहला हमें क्या लिखना होता है, प्रस्तावना। देखिए दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि प्रस्तावना किसी भी निबंध को लिखिए सबसे पहले प्रस्तावना लिखिए। प्रस्तावना का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ के बारे में प्रस्ताव देना, यानी उसके बारे में बताना कि यह क्या है क्या नहीं, कैसे काम करता है, क्या हो रहा है, इसके बारे में सारा डिटेल देना। उसके बाद होता है जैसे उसके प्रमुख अंग हो गए, जैसे बहुत सारे क्या होते हैं कि वो उनके पार्ट होते हैं कि वो इतने प्रकार के होते हैं। जैसे प्रदूषण में ही हम आप अभी आपको बताएंगे कितने प्रकार के हैं, सारा अभी डिटेल देंगे। और तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट होता है उपसंहार, यानी उपसंहार मतलब होता है निष्कर्ष क्या निकलता है, यानी यह जो हमारा प्रदूषित हो रहा है इससे हमें क्या निष्कर्ष निकल रहा है। तो इन तीन बातों को आपको जरूर जरूर ध्यान में रखना होगा क्योंकि यह निबंध का एक मेन पार्ट है, ये तो आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसे तो आप जरूर ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले हम यहाँ डालेंगे प्रस्तावना। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, प्रस्तावना हम देखिए लिखते क्या है, पहले आखिरकार ये समझिए कि आखिरकार हम ये जो हमारा प्रस्तावना है इस प्रस्तावना में हम लिखेंगे क्या। देखिए प्रस्तावना का मतलब होता है किसी भी, जैसे आप गांव में देखते होंगे कि उनके उन्होंने ये प्रस्ताव रखा कि हमें ये चाहिए, ऐसे करना है, तो वही बात यहाँ पर भी है कि हमें पर्यावरण प्रदूषण के बारे में क्या रखना होगा, प्रस्ताव रखना होगा कि हमें जो है पर्यावरण प्रदूषण बारे में जो हमें बता रहा है कि चारों ओर क्या है प्रभावित किया हुआ है, वही हमारा पर्यावरण है। इस पर्यावरण के प्रति जागरूकता आज की प्रमुख आवश्यकता है, क्योंकि यह क्या हो रहा है, प्रदूषित हो रहा है। आज इतना विकराल रूप धारण कर लिया है कि यह मानवता के लिए संकट हो गया। यानी हम प्रस्तावना में लिख सकते हैं कि हमारा पर्यावरण प्रदूषण जो है किन कारणों से दूषित हो रहा है, क्या क्या इसकी जो है रूप धारण कर लिया है, क्यों यह हमारे लिए संकट का रूप बन चुका है, ताकि हम दूसरों को जागरूक कर सकें। इस माध्यम से हम प्रस्तावना के माध्यम से हम बता सकें कि जो है यह जो है कितना प्रदूषित हो रहा है, कितना यह दूषित हो रहा है, जिससे मानवता के लिए क्या हो चुका है, संकट आ चुका है। तो ये मेन इंपॉर्टेंट होता है कि प्रस्तावना में, में उनके बारे में लिखना, उनके बारे में जानकारी देना, ताकि आगे की जो पीढ़ी है उसको समझ में आए कि हमें पर्यावरण प्रदूषण नहीं करना है। तो आपको ये बात मोटी मोटी ध्यान में रखना होगा कि प्रस्तावना में आपको बस इन्हीं चीज़ों को लिखना। और जैसे यहाँ पर आप जो है कुछ और भी अपने शब्दों में चुन कर लिख सकते हैं, कुछ इसे याद मत करिएगा, इसे समझिएगा, सिर्फ आप समझिएगा कि आखिरकार हम पर्यावरण प्रदूषण में किस प्रकार लिख सकते हैं। तो यहाँ तक तो आप समझ गए होंगे कि हमें प्रस्तावना में क्या-क्या लिखना है। तो चलिए अगला देखते हैं। उसके बाद आता है कि प्रदूषण के प्रकार। यानी देखिए प्रदूषण प्रकार तो बहुत हैं, चाहे आप पढ़े होंगे, आप छः से लेकर छः से छः से इंटर में पहुंच गए तो आप लोग पढ़े होंगे, कई बार पढ़े होंगे कि हमारे प्रदूषण कितने प्रकार हैं, देख सकते हैं यहाँ पे। तो देखिए प्रदूषण जो है निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। पहला हमारा वायु प्रदूषण है, दूसरा हमारा जल प्रदूषण है, तो तीसरा हमारा ध्वनि प्रदूषण। वायु प्रदूषण समझ रहे हैं किससे होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड होते हैं फैक्ट्रियों से, कारखानों से, वो जो है वायु प्रदूषण करते हैं। जल प्रदूषण देखते हैं कि हम लोग कितने पानी अड़ा देते हैं, पानी का दूषित कर देते हैं। ध्वनि प्रदूषण में गाड़ी का हॉर्न देखते हैं, सुबह शाम कितना पी पी लगा रहता है, तो वो जो है हमारा ध्वनि प्रदूषण। तो आपको जो है इन्हीं सब बातों को यहाँ पर लिखना होगा। चलिए पहले हम ये भी देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे पहला वायु प्रदूषण, यानी वायु प्रदूषण के बारे में डिटेल देंगे। देखिए वायु प्रदूषण जो है वायु जीवन का हमारा अनिवार्य स्रोत है, यह मानव के जो है जीने के लिए बहुत ही आवश्यक है। यहाँ पर हम जो है अपने शब्दों में लिखते जाएंगे, जैसे मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि यह क्या हो रहा है, प्रदूषित हो रहा है। मानव ने इसे जो है पेड़ पौधों को काट कर वायु प्रदूषण को और गंभीर कर दिया है। तो यहाँ पर आप की, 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 कीवर्ड लेते जाइए, जैसे पेड़ पौधे हो गए, यानी पेड़ पौधों को जो है हम मानवों ने काट कर क्या कर दिया है, उसे और प्रदूषित कर दिया है, पहला कीवर्ड। दूसरा ये ले लीजिए कि हमें जो है ज़्यादा से ज़्यादा क्या लगाना है, पेड़ लगाना है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा हमें क्या करना है, वृक्षारोपण करना है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा हमें वृक्षारोपण करना होगा। दूसरी की पॉइंट आप ये दीजिए। तो आप जो है इसी प्रकार से वायु प्रदूषण के बारे में यहाँ पर लिख सकते हैं कि यह जो हम इससे मुक्ति पा सकते हैं। और तीसरा देखिए, दूसरा नंबर हमारा जल प्रदूषण है, जल प्रदूषण में लिख सकते हैं कि हमें पानी का बचाव करना चाहिए, नदियों तालाब को हमें सूखने से रोकना चाहिए, उन्हें हमेशा हरा भरा ताज़ा रखना चाहिए, ये लिख सकते हैं। और दूसरा ये बात, हमें जलाशयों का निर्माण करना चाहिए और हमें कम पानी जो है यूज, मतलब ऐसा पानी उपयोग करें जो हमेशा उपयोगी हो तथा हमें जो है उसका हानि भी न सहना पड़े। जैसे कि हम लोग नहाते समय या कुछ और कार्य करते समय बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, पानी का क्या कर देते हैं, धुआँ कर देते हैं। हमें इनसे क्या करना होगा, बचना होगा। तो यहाँ पर हम जल प्रदूषण में लिख दें। ध्वनि प्रदूषण में हमें लिख देना होगा कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कि वाहनों का उपयोग नहीं करना होगा और उनका भी उपयोग करें तो जो आपके हार्न होते हैं उनका हमें जो है बहुत कम यूज करना होगा। ये नहीं कि हम पीपी लगेता बजाय। और एक बात ध्यान में रखिएगा कि निबंध लिखते समय इम्पॉर्टेंट बात है कि आप जो है अपने शब्दों का प्रयोग करें, यानी अपने शब्दों का उपयोग करें। ये जो है बोर्ड भी कहता है कि आप जो है अपने शब्दों में निबंध को लिखिए, ये नहीं कि जो बताया वही आप रटे जाइए, गलती मत करिएगा। तो आप जो है इस प्रकार यहाँ पर कर सकते हैं। चलिए अगला देखते हैं। और उसके बाद देखिए सबसे इम्पोर्टेंट आता है उपसंहार। उपसंहार बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन हाँ, एक बात और बता दूं, मैंने सिर्फ एक ही पेज में आप सबको बताने के लिए यहाँ पर लिख दिया, लेकिन आप कोशिश करिएगा कि आपका जो निबंध हो वो कम से कम दो से तीन पेज जाए, यानी दो से तीन पेज में आपको लिखना है, ये नहीं कि एक ही पेज में भर देना। इतना जो मैंने आप जो इतना गैप नहीं दिया, लेकिन आपको गैप देकर करना होगा, ठीक है। तो देखिए हम सबसे पहले समझते हैं उपसंहार। देखिए उपसंहार का मतलब होता है कि हम इतना सब पढ़ें तो उसका क्या निष्कर्ष निकलता है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि हम सभी को प्रदूषण रोकने के लिए हमारी उत्तरदायी है कि हम मिलकर इस बड़ी समस्या का समाधान निकालें। वृक्षों का रोपण करना चाहिए, पेड़ पौधे लगाना चाहिए, हमें जल का बचाव करना चाहिए और हमें जो है अपने गाड़ी और पीपी की आवाज़ को बहुत कम करना चाहिए। तो यहाँ पर उपसंहार का मतलब यही होता है कि उसका जो है हम क्या निकालें, निष्कर्ष, यानी इतना पढ़ने के बाद क्या निष्कर्ष निकलता है। जैसे कि हम रामायण पढ़ते हैं तो उसमें पढ़ने के बाद हमें क्या निष्कर्ष निकलता है, हमें उन चीज़ बातों को क्या करना होता है, उपसंहार में बताना होता है। तो दोस्तों आप जो है इसी प्रकार से बोर्ड की कॉपी में देख सकते हैं कि कितना शानदार तरीके से लिखा हुआ है। आपको जो है इसी प्रकार से लिखना होगा। आपका चाहे कोई भी प्रदूषण, चाहे कोई भी निबंध आपको आए, आपको जो है इसी प्रकार प्रश्नोत्तर संख्या दस डाल लेना है, चाहे वो पर्यावरण प्रदूषण हो, चाहे वो हमारे साहित्य, हमारे प्रिय साहित्यकार हों, चाहे हमारा जनसंख्या, चाहे जो भी हो, आपको इसी प्रकार डाल के प्रस्तावना, प्रकार, वायु प्रदूषण, फिर उपसंहार, इसी तरह आपको तैयारी करना। और एक बात और, अगर आप हिंदी की तैयारी जम कर करना चाहते हैं तो इस चैनल के माध्यम से करिए, क्योंकि यहाँ पर वो सभी वीडियो अवेलेबल है जो आपके लिए इस बार कारगर होगा। जो आपका टारगेट है नाइन्टी या नाइन्टी फाइव, वो जो है अचीव जरूर से जरूर कर सकते हैं। तो इस चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल वाला आइकन प्रेस कर दिए, क्योंकि अगला वीडियो मैं पत्र पर लाने वाला हूं तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। और हाँ, यहाँ तक वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर से जरूर शेयर करिएगा। तो दोस्तों यही लास्ट में करना चाहूँगा, कुछ कर ऐसा दुनिया बनना चाहे तेरे जैसा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।